असलाम अलेकुम आज हम बनाएंगे शंकरपड़ी शंकरपड़ी बनाना तो बहुत आसान है फिर भी कभी कबार शंकरपड़ी बिगड़ जाते हैं सक्त और लियर उसमें नहीं आते आज हम बनाएंगे बिलकुल खस्ता और लियर वाले शंकरपड़ी देखिए किस तरह से हमा न्हारे शंकर पली में लिये रहे हैं विडियो में आप एंट तक बने रहें मेरा चैनल हयात किचन को सबस्क्राइब करें चलिए शंकर सब्सक्रेब करें चंकरपली बनाने के लिए मैंने यहां पर दो कटोरी मैदा लिया है मैंने जिस कटोरी से मैदा लिया है उसी कटोरी से मैंने आधी कटोरी पीसी वी चीनी को लिया है उसी कटोरी से आधी कटोरी मैंने यहां पर घी लिया है आधी कटोरी पानी लिया है पानी हमें जितना चाहिए उतना ही इस्तेमाल करेंगे पैदे को हम एक बोल में दालेंगे आटे में अब हम PCV चीनी को दालेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे चीनी को मैंने मिक्स कर लिया है आटे में दालेंगे एक चिटगी नमा आप चाहे तो दाल सकते हैं नहीं तो ऐसे ही बना सकते हैं इसे क्या नमक दालने से क्या होगा हमारा जो मिठास का टेस्ट है बैलेंस होगा गी को आईसे ही नहीं दालेंगे एक बरतन में दाल कर गी को अच्छे से गरम कर लेंगे गी को हमने गरम कर लिया है यह थोड़ा बहुत ज्यादा गरम हो गया है थोड़ा इसका हीट को कम होने देंगे और उसके बाद आटे में मिला देंगे गी को अब हम आटे में मिला लेंगे आटे में हम गी को अच्छी से मिला लेंगे चमच के मदस्ते क्यूंकि हमारा गी जो गरम है इससे हाथ हमारा जल सकता है इसलिए आप लोग चमच से आटे को मिला लें गी को मैंने आटे में अच्छी से मिला लिया है देखें अब इसमें पानी दालकर थोड़ा थोड़ा पानी दालकर अच्छा टाइट डो बना लेंगे मैंने पानी को यहाँ पर हल्का गुन गुना कर लिया है पानी थोड़ा थोड़ा दालकर आटे को गुन लेंगे अब हम आटे को ढखकर 15-20 मिनिट आटे को सेट होने के लिए छोड़ा हुआ थोड़ा धकर इस तरह से हमारा आटा थोड़ा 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 है अब इसे हम cutting board पर डालेंगे आटे को हम अच्छे से balance से पीट लेंगे आटे को हम balance से 2-3 मिनिट तक पीट कर अच्छे से soft बना लेंगे इस तरह से पलट पलट कर पीट लेंगे आटे को मैंने अच्छे से टोक पीट कर लिया है अब इसके हम दो इसे कर लेंगे अब इसका एक पेड़ा बना कर आटे को हम हलके हलका मोटा साइग शीट में बेल लेंगे किनारे फटे तो कोई बात नहीं है हम इसे square या diamond shape में काट लेना है बने यहाँ पर शंकरपली के शीट को बेल लिया है अब इसे हम square में काट लेंगे आप चाहे तो इसे diamond shape में भी काट सकते हैं पहले किनारों को हटा लेंगे मने शंकरपली को इस तरह से छोटे छोटे pieces में काट लिया है इसे अब हम deer fry करेंगे शंकरपले फ्राइ करने के लिए मैंने याँ पर cooking oil को एक कड़ाई में गरम होने के लिए रखा हुआता oil को अच्छे से मैंने high flame पे गरम कर लिया है और flame को आप medium कर लिया है देखें हमारा तेल जो है गरम हो गया है इसमें हम एक एक करके शंकरपले को दाल लेंगे एकदम से इनको हिलाएंगे नहीं थोड़ा हलका सा हिला लेंगे थोड़ा फ्राइब होने के बाद हलके आज से अलट पलट कर इनको हलका golden brown होने तक फ्राइब कर लेंगे ज्यादा आप brown फ्राइब करेंगे तो इसका जो प्रोसेस है oil में से निकानने के बाद भी चलता रहेगा चीनी इसमें डली हुई होती है इसलिए ये oil में से निकानने के बाद भी इसका कलर और डार्क हो जाता है इसलिए हम हलका golden प्राइब कर लेंगे देखिए हमारे शंकरपली जो है हलके golden कलर में आ गए है अब इसे हम निकानेंगे शंकरपली का एक्सस आईल को मैंने अपस्ट्रेन कर लेया है अब इसे हम एक टिशू पेपर पर निकानेंगे बागी बचे में शंकरपली को ऐसे ही फ्रै कर लेंगे देखिए हमने शंकरपली को बना लिया है बिलकुल खस्ता लेयरड शंकरपली हमारे बनकर तयार है गरम रहते हुए शंकरपली सॉफ्ट रहते हैं जैसे जैसे ठंडे होते जाएंगे बिलकुल खस्ता बनेंगे शंकरपली को आप 15-20 जिन तक एरटे डिबे में स्टोर करके रख सकते हैं वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करना न बूलें हम फिर मिलेंगे फिर एक नई रेसिपी में तब तक एली अणा